नमस्कार, एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर प्रभात कुमार सिंह। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को सिर्फ आठ सौ दस SQURE फीट में बना हुआ घर का जो काम है इसको पूरा अच्छे तरीक़ा से अंदर और बाहर से दिखाना चाहता हूं। साथ में कॉलम और बीम का जो साइज है रेनफोर्समेंट के साथ मैं आप लोग को बताना चाहता हूं। तो अगर आप भी अपने लिए कम जगह में एक सुंदर सा प्यारा सा घर बनाने वाले हो या घर बनवा रहे हो तो आप इस वीडियो को देख लीजिएगा, आपको बहुत सारा आइडिया मिल जाएगा कि किस तरीक़े से आप अपना घर को बनवा सकते हो। तो चलिए पार्ट वाइज देखते हैं कैसे बनाया जा रहा है। इस घर को सत्ताईस फीट बाई तीस फीट मतलब आठ सौ दस SQURE फीट में बनाया जा रहा है। अगर लंबाई और चौड़ाई को अगर आप फीट में गुना कर देते हो तो आपका SQURE फीट निकल जाता है। बहुत सारे लोगों के मन में ये भी कन्फ्यूजन रहता है कि SQURE फीट कैसे निकालते हैं, तो तीस और सत्ताईस को गुना कीजिएगा तो आठ सौ दस SQURE फीट आपका आ जाता है। तो आठ सौ दस SQURE फीट में बनता हुआ इस घर का जो साइड व्यू है उसे आप देखते हो तो कुछ इस तरीक़ा से बॉक्सनुमा डिज़ाइन का जो विंडो है उसका काम किया गया है। और सामने की तरफ देखते हैं तो सिर्फ आपको मेन जो गेट है वो नज़र आ रहा है। आने वाला दिन में आपको इस घर में एक सुंदर सा पोर्टिको भी नज़र आने वाला। देखिए वहाँ पे जो गेट है उसके लिए जगह छोड़ा गया है। तो देखिए इसका जो हाइट रखा गया है वो घर का जो ग्राउंड लेवल है, जो घर का फिनिश floor level है, वहाँ से जो छत का हाइट होगा वो दस फीट रखा गया है, जबकि घर का फर्श से जो लिंटल लेवल का हाइट है उसे सात फीट का रखा गया है। तो स्टैंडर्ड हाइट में यहाँ पे इस घर का जो काम है उसे किया जा रहा है। इस घर का फर्श का बात कर लिया जाए कि ग्राउंड वाला लेवल से कितना ऊंचा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि डेढ़ फीट के आसपास में ऊंचा आपको नज़र आ रहा है, लेकिन उस कॉर्नर पर जाते जाते लगभग दो फीट के आसपास में ग्राउंड के लेवल से इसका ऊंचाई रखा गया। मतलब डेढ़ से दो फीट के आसपास में इस घर का जो ग्राउंड लेवल से ऊंचाई है उसे रखा यहाँ पे गया है। तो इस ढंग से इस घर का जो काम है उसे किया जा रहा है। बात कर लिया जाए कॉलम का, तो इस कॉलम का साइज़ को दस इंची बाई दस इंची का रखा गया है। ये देख सकते हो कि कुछ इस तरीक़ा से इसका फिनिशिंग यहाँ पे आया हुआ है, न ज़्यादा बढ़िया न ज़्यादा ख़राब काम चला हुआ यहाँ पे जो कॉलम का फिनिशिंग है आप यहाँ पे आसानी के साथ देख सकते हो। इसके साथ साथ ये देखिए इस घर के लिए जो बीम लगाया गया है, अगर बीम का साइज़ का बात कर लिया जाए तो इसका साइज़ भी दस इंच बाई दस इंच का ही रखा गया, जिसमें चार सरिया का प्रयोग किया गया है। इस घर का जो कॉलम है आप देख सकते हो, इसमें लगा हुआ रेनफोर्समेंट के बारे में बताऊंगा। ये जो लिंटल वाला बीम है वो साढ़े चार इंच डेप्थ वाला है, मतलब साढ़े चार इंच यहाँ पे मोटा ढलाई किया गया है और इसमें भी चार सरिया का प्रयोग किया गया है दस एम एम का। साथ में जो कॉलम है इसमें लगा हुआ सरिया का बात कर लीजिए, थोड़ा जूम कर देता हूँ तो देख सकते हो बारह एम एम का चार सरिया का प्रयोग यहाँ पे किया गया है। टोटल नंबर ऑफ कॉलम का बात कर लिया जाए तो चौदह कॉलम के साथ इस घर को बनाया जा रहा है। अंदर भी चलकर आपको मैं दिखाऊंगा, सभी कॉलम का साइज़ है वो सेम है। तो आप देख लेते हैं कि सिर्फ आठ सौ SQURE फीट में अंदर में यहाँ पे क्या क्या चीज़ आपको देखने को मिलता है। तो देखिए यहाँ पे चार फीट बाई सात फीट के आसपास का यहाँ पे मेन गेट मिलता है। और जैसे ही आप गेट में आते हो, अंदर आते हो गेट के अंदर, तो यहाँ पे आपको छोटा सा हॉल यहाँ पे आपको नज़र आता है। ये देख सकते हो, इसे आप वेटिंग एरिया भी बोल सकते हो क्योंकि घुसते के साथ ही ये जगह आपको मिलता है। और यहाँ पे एक चार फीट बाई चार फीट का स्टैंडर्ड साइज़ है, वहाँ का जो स्टैंडर्ड साइज़ है उस साइज़ में आपको एक विंडो मिलता है। इसके जस्ट बगल में आपको इस घर के लिए कॉमन टॉयलेट बाथरूम बनाया जा रहा है। और स्मार्टली देखिए किस तरीके से यहाँ पर काम किया जा रहा है कि टॉयलेट और बाथरूम का ऊपर वाला जो हिस्सा है जो खाली रह जाता है वहाँ पे एक छोटा सा स्टोर बॉक्स भी बनाया जा रहा है। ये देखिए टॉयलेट और बाथरूम हो गया और इसके ऊपर में लिंटर लेवल से लेकर छत का जो लेवल है उसमें कुछ इस तरीका से इस घर के लिए यहाँ पे छत का ढलाया जाएगा। फिर आपको यहाँ पे बॉक्स बनाया जा रहा है। लिंटर लेवल पे भी बीम के साथ में यहाँ पे नीचे में जो स्लैब है उसका कास्टिंग कर लिया गया है। तो इस ढंग से इस घर का जो काम है आसानी के साथ आप देख रहे हो कि यहाँ पे किया जा रहा है। और ये इस घर के लिए कॉमन टॉयलेट बाथरूम है। तो देखिए कुछ इस ढंग से आप चाहो तो टॉयलेट बाथरूम के जो लिंटल का लेवल है वहाँ पे स्लैब का कास्टिंग कराते हुए, स्लैब ढलवाते हुए ऊपर वाला हिस्सा में बॉक्स बनवा सकते हो। इसके साथ साथ थोड़ा और अगर आप आगे चलते हो तो आप देख रहे हो कि यहाँ पे आपको इस घर के लिए एक रूम मिल जाता है। ये आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से दस फीट बाई तेरह फीट के आसपास का साइज़ का रूम है। यहाँ पे आपको चार फीट बाई चार फीट का विंडो मिल जाता है। प्रत्येक रूम में यहाँ पे स्टैंडर्ड साइज़ का विंडो का प्रयोग किया गया है। तो देखिए इस तरीक़ा से इस घर का काम किया जा रहा है। यहाँ पे इस घर के अंदर में सीढ़ी का निर्माण भी किया जा रहा है। उसके बगल में एक जी डोर भी है, लैंडिंग है यहाँ पे। हालांकि मैं इस सीढ़ी पे चढ़ते हुए इस घर का जो टॉप व्यू है उसे दिखाने का कोशिश करूँगा ताकि जो कन्फ्यूज़न हो जाता है वॉकथ्रू दिखाने में वो भी ना रहे, आपको सारा चीज़ें अच्छे तरीके से समझ में आए। तो देखिए कुछ इस तरीक़ा से इसका काम किया जा रहा है। यहाँ पे किचन है और वो एक और आपको वहाँ पर रूम देखने को मिल जाता है। आइए मैं आपको किचन को दिखाता हूँ कि आखिर किस तरीक़ा से इस घर का किचन का निर्माण किया जा रहा है। तीन फीट बाई सात फीट का स्टैंडर्ड साइज़ का यहाँ पे डोर मिलता है आपको। और कुछ इस तरीक़ा से एल सब का किचन प्लेटफॉर्म, इधर फ्रिज रखने का जगह है और इसके साथ साथ दो और एक्स्ट्रा स्लैब यहाँ पर रखा गया है। देख सकते हो वो दूसरा स्लैब और ये एक्स्ट्रा तीसरा स्लैब। इस तरीके से टोटल थ्री स्लैब के साथ इस किचन का निर्माण किया जा रहा है। तीन फीट बाई चार फीट का यहाँ पे विंडो नजर आता है। उसके ऊपर में एग्जॉस्ट फैन के लिए देख सकते हो जो, जो किचन का जो धुआं रहता है उसको बाहर निकालने के लिए ऊपर में फैन लगाया जाएगा। और बत्तीस से चौंतीस इंच के आसपास का हाइट वाला यहाँ पे आपको इस घर के लिए किचन प्लेटफॉर्म का जो स्लैब है उसका काम किया गया है। उसके साथ साथ ये है इस घर के लिए रूम। आइए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से यहाँ पे बनाया जा रहा है। ये देखिए कोई भी रूम में आपको यहाँ पे छज्जा नज़र नहीं आता है। यहाँ पे भी चार फीट बाई चार फीट का एल्युमिनियम स्लाइडिंग विंडो के लिए जो उपयुक्त जो साइज होता है, जो सबसे अच्छा साइज होता है वो यही होता है, चार फीट बाई चार feet aluminium sliding window का प्रयोग किया जाएगा, इसलिए चार फीट बाई चार फीट का विंडो यहाँ पे छोड़ा गया है। तो देखिए वहाँ पे आपको पहला बेडरूम मिला, यहाँ पे मिल गया कॉमन टॉयलेट बाथरूम, उधर हॉल था, यहाँ पे आपको मिल गया किचन और उसके साथ साथ ये देखिए ये सीढ़ी है और इसके साथ साथ जो अंदर का दीवार है वो पाँच इंच के साथ और बाहर का दीवार है वो दस इंच के साथ यहाँ पे रखा गया है। यहाँ पे आप आसानी के साथ देख सकते हो। आउटर वाल जो है सारा दस इंची का है, ये आप आसानी के साथ देख सकते हो। और अंदर का जो दीवार है जो पार्टीशन वाल के रूप में यूज़ किया गया है वो पाँच इंची का है। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा ऊपर चल के मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ टॉप व्यू। देखिए फ्रंट की तरफ यहाँ पे आपको पहला रूम मिला था, उसके साथ साथ थोड़ा आगे चलते हैं तो यहाँ पे कॉमन टॉयलेट बाथरूम मिला था। उसके बाद उधर आपको इस घर के लिए हॉल मिला था, ये देख सकते हो। यहाँ पे आपको इस घर के लिए ये किचन था और यहाँ पे डाइनिंग एरिया है, देख सकते हो। ये जो घर के अंदर है वो डाइनिंग एरिया है, एक बड़ा सा डाइनिंग एरिया। और इसी में आपको मिल गया था इस घर के लिए सीढ़ी रूम। ये लैंडिंग है, मैं बिल्कुल कॉर्नर पे खड़ा होते हुए देखिए यहाँ से मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो ये कॉर्नर है, यहाँ पे आपको मिल गया था डाइनिंग एरिया और इसके साथ साथ इस घर के लिए यहाँ पे मिल गया था किचन। देखिए किचन है और यहाँ पे आपको मिल जाता है इस घर के लिए एक और रूम। तो इस तरीक़ा से इस घर का जो काम है वो किया जा रहा है। वहाँ पे हॉल मिल गया, टॉयलेट बाथरूम मिल गया, उसके साथ साथ इधर आपको एक रूम मिल गया, ये देख सकते हो काफ़ी यहाँ पे एरिया भी मिल गया। लैंडिंग का कास्टिंग यहाँ पे सीढ़ी का कंप्लीट कर लिया गया है। मेरे सामने एक और रूम है, ये देख सकते हो, और इसके बगल में किचन है। तो इस तरीक़ा से इस ये किचन है, देख सकते हो। तो इस तरीक़ा से इस घर को बनाया जा रहा है सिर्फ सत्ताईस फीट बाई तीस फीट में, मतलब आठ सौ दस SQURE फीट में ये बनता हुआ घर है। जैसे जैसे काम आगे आएगा, आगे जो काम कंप्लीट किया जाएगा, फिर से मैं आप लोग के लिए स्टेप वाइज वीडियो लाता रहूँगा ताकि आप लोग को और भी ज़्यादा आइडिया लग सके। इस घर का फर्श में आप देख सकते हो बहुत सारा काम बाकी है, जैसे कि मिट्टी का भराई करके कुछ दिन के लिए छोड़ दिया गया है। मिट्टी बैठेगा, उसके बाद इसका जो ब्रिक सोलिंग है वो करते हुए इस घर का जो फर्श है वो बनाने का काम किया जाएगा। दस फीट मैंने बताया कि इस घर का जो फर्श है उसके ऊंचाई जो ऊंचाई जो इस घर का छत है वो दस फीट में रखा गया है। घर का जो तल होगा वहाँ से दस फीट का ऊंचाई में छत रखा गया है। लैंडिंग तक देख सकते हो, सीढ़ी का लैंडिंग तक यहाँ पर काम कर लिया गया है। उसके बाद यहाँ पे सेकंड फ्लाइट पार्ट होते हुए जो सीढ़ी का काम है उसे आगे बढ़ाया जाएगा। तो इस ढंग से इस घर का काम को किया जा रहा है। तो देखिए, उम्मीद है दोस्तों मेरे हर वीडियो की तरह इस वीडियो से भी आपको बहुत सारा आइडिया ज़रूर लग गया होगा और आपको ये समझ में आ गया होगा कि किस तरीक़ा से आप मात्र सत्ताईस फीट बाई तीस फीट में इस पैटर्न के साथ घर बना सकते हो। मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आप ही लोग के हेल्प के लिए डेली बेसिस पे इस चैनल पे आपको वीडियो मिलता आ रहा है और मिलता ही रहेगा। तो बहुत जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।